Today I am going to tell you about use of tense and classification of tense. Classification of tense में पहला प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट टेंस के अंदर पहला आता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, दूसरा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, तीसरा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, चौथा present perfect continuous tense. Past tense में पास्ट इंडेफिनिट टेंस, दूसरा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, तीसरा पास्ट परफेक्ट टेंस, चौथा है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तीसरा पढ़ेंगे फ्यूचर टेंस। फ्यूचर टेंस के कई पार्ट्स हैं, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, दूसरा फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस, तीसरा फ्यूचर परफेक्ट टेंस, चौथा फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। ये हमारे ट्वेल्व टेंस हो गए, कुल मिलाकर ट्वेल्व टेंस हैं। तो पहला हम शुरू करेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, जिसको हम सिंपल प्रेजेंट टेंस भी कहते हैं। इसके रूल हैं, पहले हम सब्जेक्ट को लिखते हैं, फिर वर्ब को लिखते हैं, फिर ऑब्जेक्ट को लिखते हैं। सब्जेक्ट में जैसे सब्जेक्ट क्या हो गया, मैं, तुम, वह, किसी भी चीज़ का नाम में क्या आता है, सब्जेक्ट में आ जाता है। ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कोई चीज़ हो गई, और वर्ब जो क्रिया है, करना, खाना, पीना, चलना, दौड़ना, सब क्रिया। एग्जाम्पल के रूप में ले लीजिए, मैं आम खाता हूँ, इसमें मैं सब्जेक्ट हो गया, आम ऑब्जेक्ट हो गया, खाता हूँ वर्ब हो गया। आई ईट मैंगो, आई माने मैं, ईट माने खाता हूँ, मैंगो माने आम। ट्रांसलेशन में पहले सब्जेक्ट जाता है, उसके बाद हम तुरंत वर्ब लगाते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। अब पर्सन, पर्सन तीन प्रकार के पर्सन होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन में मैं, सेकंड पर्सन में तुम, थर्ड पर्सन में वह और कोई नाम भी आ गया वो थर्ड पर्सन में आता है। मैं पहला हो गया, तुम सेकंड हो गए, थर्ड कौन हो गया, वह। ये हमारा पर्सन है और सिंगुलर में है। प्लूरल में हम लोग, तुम लोग, वे सब, ये सब प्लूरल हुए हैं। तो फर्स्ट पर्सन के प्लूरल में वी, हम लोग हो गए, सेकंड में तुम लोग हो गए, थर्ड में वे, वे सब, बहुवचन जितने आएंगे वो थर्ड पर्सन में आ जाएंगे। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के ट्रांसलेशन बनाने की क्रिया क्या है, रूल क्या है, इसको हम सबसे पहले हिंदी के सेंटेंस को पढ़ते हैं कि उसमें क्या लिखा है।
जैसे कि क्रिया के अंत में क्या आ रहा है? खेलता है, पढ़ता है, दौड़ता है, सोता है, खेलते हैं, पीते हैं, कोई भी चीज ते, ता, ती रहता है तो उस क्रिया का अनुवाद प्रायः प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होता है। सब्जेक्ट के बाद वर्ब का मूल रूप आता है, परंतु कर्ता अगर थर्ड पर्सन, जैसे मैंने बताया है थर्ड पर्सन में क्या क्या आते हैं, ही, सी, ईट और कोई भी नाम। अगर थर्ड पर्सन का सिंगुलर है तो क्रिया के वर्ब में, क्रिया, क्रिया या वर्ब में यस या ईएस जुड़ता है। जैसे एग्जाम्पल ले लो, मैं दौड़ता हूँ, मैं आई, रन माने दौड़ना। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि मैं किस पर्सन में है, तो मैं फर्स्ट पर्सन के सिंगुलर में है, तो आई और दौड़ने का रन, वो हम ऐसे लिख देंगे, I run, verb वैसे का वैसे उतर जाएगा, मूल रूप में ही उतर जाएगा, I run. वह दौड़ता है, सबसे पहले हम देखेंगे कि वह किस पर्सन में है। पर्सन देख लिया, वह हमारा थर्ड पर्सन में है। अब देखेंगे कि वो सिंगुलर है या प्लूरल है। मेरा सेंटेंस क्या था, वह दौड़ता है, तो वह हमारा सिंगुलर हो गया, सिंगुलर हो गया तो उसके आगे वर्ब में, उसका वर्ब क्या है, दौड़ता है, तो उसके वर्ब में यस या ईएस का प्रयोग हो जाएगा। तो दौड़ता है तो वह दौड़ता है, ही रन्स, क्या हो जाएगा, ही रन्स, क्योंकि वह थर्ड पर्सन भी है और सिंगुलर भी है, तो उसके वर्ब में यस या ईएस का प्रयोग करेंगे, राइट। अब तुम दौड़ते हो, तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, क्या है वो, कौन सा पर्सन है। तुम दौड़ते हो, तुम, तुम किसमें आएगा, यू किसमें आएगा, सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन का सिंगुलर है। जब ये तो हम देख लिए कि first person, third, second person या थर्ड पर्सन किसमें हमारा सब्जेक्ट आ रहा है उसको देख लिए। तो तुम दौड़ते हो तो तुम में यू हमारा सेकंड पर्सन का सिंगुलर है, और तब हम क्या करेंगे, वर्ब बिल्कुल सेम वही उतर जाएगा, रन, you run. Change केवल हमको कहाँ करना है, यदि कर्ता या सब्जेक्ट थर्ड पर्सन के सिंगुलर नंबर में रहता है तो उसके वर्ब में यस या ईएस जुड़ जाता है, राइट।
आप लोग करके देखिए, जैसे मैं जाता हूँ, वह जाता है, तुम जाते हो। ये तीनों सेंटेंस आप लोग करिए, करने की कोशिश करिए। सबसे पहले आप लोग सब्जेक्ट देख, देखिएगा और उसके बाद देखेंगे कि किस पर्सन में है, उसका सिंगुलर है कि प्लूरल है और उसका वर्ब क्या है। वर्ब में हमको अगर फर्स्ट सेकंड में है तो क्या लगाएंगे, थर्ड पर्सन में है तो क्या लगाएंगे, ये यूज़ करके आप लोग देखिए करके और हमें दिखलाइए भी।